प्लाइज प्लस का बॉक्स जहां पे सामने है यह काफी क्लीन सा मिनिमल लुक और साइड में है मुट्रोला की ब्रांडेंग यहां पे हमारे पास में है इसका थंडर ग्रे कलर जहां पे है 12GB की राम और 256GB की स्टोरेज और सील को प्रेक और आपको लिए वीडियो को लाइक औ नीचे है यहां पे यह एक सेक्शन जहां पे है कुछ स्टेंडर्ड ग्यान की बातें फिर है यह एक नरम नरम केस फोन की प्रेक्शन के लिए और साथ में है यह एक सिम ट्रेजक्टर टूल यहां पर दुस्तों हमारे पास में अविलेबल है नीचे एक USB A to C केबल और इन फ फोन की प्रेक्शन को रिमूव करते हैं और देखते हैं इसी के फर्स लुक को जो कि डेफिनेटली काफी अच्छा लग रहा है कलर के हिसाब से और यहां पे गरम बूट करते हैं इसी कुछ और डीडेल्स के बारे में तो यहां पे राइट साइड में है पावर लॉक बटन फिर पीछे की तो यह काफी इंटरस्टिंग फिनिश है कर्वड प्रॉफाइल के साथ में जहां पे एक क्वाइट कैमरा सेट अप है और है एक सो आट मेंगापिक्सिल्स का एफ वन पॉइंट एट अपुछ और ओई-एस के साथ में फिर है यहां पे 16 मेंगापिक्सिल्स क अल्टरा वाइड अगल कैमरा जोके मैक्रो कैमरा का पी काम कर देगा साथ में एक कैमरा 8 मेचापिक्सिल्स का 3X आप्टिकल जूम और OIS के साथ में और फिर है यहां पे साइड में एक टाइम अफ फ्लाइट कैमरा साथ में माली फ्लैश बीच में मॉटरोला की ब्रांडिं और नीचे है यहाँ पे एक और माइक्रोफोन तो क्या है पीछे से तो डेफिनिट्री जो लुक्स हैं वो काफी अच्छी लग रही है इसी फोन के यहाँ पर दूस्तों इस Moto H Plus में लगा है एक 21 इस्टू 9 एस्पेट रिशो के साथ में आने वाला 6.7 इचिस का Full HD Plus OLED screen 90Hz refresh rate के साथ में जहाँ पे quality definitely काफी अच्छी लग रही है और यह दोनों तरफ sides तक curved है इसमें दोस्तों उपर लगी है production gorilla glass 5 की और यहाँ पे हमको मिल जाता है एक under display fingerprint scanner साथ में है एक छोटा सा punch hole style में available 25 megapixel का selfie camera अगर हम बात करते हैं फोन की कुछ और details के बारे में तो य लगा है इसमें snapdragon 865 octa-core processor 5G के साथ में फिर है 12GB के LPDDR5 RAM और 26GB की UFS 3 storage यहाँ पे 5000 mAh की बैटरी है wireless charging और reverse charging के साथ में हाला कि charge होने में time लगेगा च्योंकि charging है सिर्फ 18 watts की फिर यहाँ पर दूस्तों और हम बात करें तो moto के कुछ और available हमको मिल जाते हैं features जहाँ पे हम phone क पर दूस्तों किस्टमाइज कर सकते हैं edge display और हम control कर सकते हैं और यहाँ पर दूस्तों chop chop flash light और twist करने में camera open वगरे होना वो सभी options आप enjoy कर पाएंगे इसी Motorola smartphone में और साथ में कुछ और options भी available हैं यहाँ में बात करते हैं camera की तो खाफी सारे modes available हैं आपकी favorite style में photos को click करने के ल तो कोई problem हम बात करते हैं camera biometric security की तो in display fingerprint scanner तो बिलकुल एकदम first class काम कर रहा है बिना किसी परिशानी के phone को unlock करने के लिए हलांकि यहाँ पे हमको face unlock का कोई भी option नहीं मिलता है इसी phone में तो खेर दूस्तों यह है पूरी कहानी बाते हुई है खतम इसी Moto Edge Plus smartphone के बारे में खेर कर दो कर दो कि सकते हैं